Hello friends, this is Himanshu from Dev Advisory. और ये वीडियो में हम यहाँ पर मेरे जो पांच favourite momentum stocks है उसको डिस्कस करेंगे। And at the end of this video ये जो स्ट्रेटजीज हम डिस्कस कर रहे हैं, या तो ये जो मोमेंटम स्टॉक्स या तो कोई squeeze के सेटअप हम डिस्कस करते हैं उसको एग्जीक्यूशन करने में आपको प्रॉब्लम आ रहा हो, या तो आपका अकाउंट साइज थोड़ा छोटा हो और उसको ग्रो करने में, कंसिस्टेंटली ग्रो करने में आपको थोड़ा इश्यू आ रहा हो, तो वो इश्यू को हम किस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं। एग्जीक्यूशन का प्रॉब्लम मे भी आपका जॉब हो सकता है, या तो बिजनेस है, या तो प्रोफेशन हो, उसमें आप थोड़ा एंगेज रहते हो, तो फिर क्या है कि आप जो मूव होता है उसको मिस कर सकते हो या तो प्रॉपरली एग्जीक्यूट नहीं कर सकते हो, जो ट्रेड सेटअप हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो ये जो एग्जीक्यूशन का इशू है और जो कंसिस्टेंटली अकाउंट को ग्रो करने का जो इशू है उसको किस तरह से एड्रेस कर सकते हो, उसका एक बेस्ट सॉल्यूशन हम यहाँ पर, जैसे मैंने बताया, वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर मेरे जो मोमेंटम स्टॉक्स है उसको देखते हैं। सो पहला जो स्टॉक है that is G M brew. ये स्टॉक का स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है, प्राइस 20 एंड 50 EMA के ऊपर है और यहाँ पर देखिए कि जो ऊपर जा रहा है it is supported with volume, that means कि जो अप मूव है it is supported with volumes. और डेली RSI हम देखें 70 प्लस है और ADX जो है 29 के आसपास है। That means कि यहाँ पर ये जो मोमेंटम है वो मोमेंटम में काफ़ी स्ट्रेंथ है, ऐसा हम कह सकते हैं। और elliottwave के हिसाब से भी ये स्ट्रक्चर मुझे स्ट्रॉन्ग लग रहा है, because आप देखिए कि elliottwave में हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, बट एक सिंपल पैटर्न होता है, इम्पल्स करेक्शन इम्पल्स। इम्पल्स मतलब डायरेक्शनल मूव और करेक्शन मतलब साइडवेज या तो एक प्रॉफिट बुकिंग फेज होता है जिसमें एक नेचुरल रिट्रेसमेंट या तो पुल बैक आता है, उसको हम करेक्शन बोलते हैं। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये जो डायरेक्शनल मूव था, फिर ये इम्पल्स ने उसको करेक्ट किया, अगेन यहाँ पर ये डायरेक्शनल मूव यहाँ से स्टार्ट हुआ और ये काफ़ी शार्प करेक्शन है। यहाँ पर थोड़ा सेलो करेक्शन था बट ये काफ़ी शार्प करेक्शन है। तो यहाँ पर मुझे प्राइमा फेसी ऐसा लग रहा है कि this could be wave 1 या तो यहाँ पर वेव 3 कंप्लीट हुआ हो यहाँ पर, और ये वेव 4 का रिट्रेसमेंट हो सकता है या तो वेव 2 का रिट्रेसमेंट हो सकता है, और यहाँ से एक नेक्स्ट इंपल्स है, this could be wave 3 और फिफ्थ। तो ये स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है because impulse किस तरह से है कि RSI and ADX से हमें पता चलता है कि RSI 70 plus है, ADX is rising, that means you are in an impulsive move. तो यहाँ पर ये जो हाई है गोइंग फॉरवर्ड उसको चैलेंज कर सकता है, that is the point. तो ये एक स्टॉक है गोइंग फॉरवर्ड, इसमें यहाँ पर मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है, तो उसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो और यहाँ पर ये जो हाई है उसको चैलेंज करने का वो ट्राई कर सकता है। फिर जो दूसरा स्टॉक है that is India ग्लाइकोज करके है। इंडिया ग्लाइकोज का स्ट्रक्चर हम यहाँ पर देखें तो आप देखिए कि रिसेंटली यहाँ पर ये जो स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बनाई थी, आई थिंक 20% का अपर फ्रीज था, ये एक स्ट्रॉन्ग मूव देने के बाद इट कंसोलिडेटेड, यहाँ पर 3-4 दिन यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट, कंसोलिडेट किया था। और यहाँ पर अब हम देखें तो प्राइस जो है यहाँ पर 20 एंड 50 एम ए के ऊपर तो है, बट उसका पॉजिटिव क्रॉसओवर भी यहाँ पर हुआ है और अभी जो बढ़ा है वो भी वॉल्यूम के साथ बढ़ा है यहाँ पर। और डेली की आर एस आई हम देखें तो 60 प्लस, 65 प्लस है और ए डी एक्स भी अब क्या है कि यहाँ पर थोड़ा स्लो डाउन हुआ था, now it may start rising. आप देखिए कि यहाँ पर प्लस डी एम आई का कर्व ऊपर की साइड में है, सो यहाँ पर गोइंग फॉरवर्ड मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। और ये भी देखो कि आप तो elliottwave के हिसाब से मुझे लग रहा है कि this is looking like a regular flat correction और यहाँ पर ये फोर्थ वेव का रिट्रेसमेंट हो सकता है, ये फिफ्थ के लिए जा सकता है। तो गोइंग फॉरवर्ड यहाँ पर ये जो हाई है 1030 के आसपास, उसको ये चैलेंज कर सकता है और मोमेंटम एक्सेलरेट हो सकता है ग्रेजुअली। तो ये स्टॉक है जो आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। My third pick is Pokarna limited. Pokarna limited का स्ट्रक्चर हम यहाँ पर देखें, so this structure looks good to me actually. Particularly RSI का स्ट्रक्चर देखें हम तो आरएसआई का स्ट्रक्चर मुझे थोड़ा बुलिश लग रहा है बिकॉज आरएसआई ने यहाँ पर एग्जैक्टली 60 के आसपास सपोर्ट लिया है। This is a very good signal actually. और यहाँ पर आप देखिए कि काफ़ी वॉल्यूम के साथ ये मोमेंटम करने के बाद ये रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। सो माइट भी अब क्या है कि रेंज को ब्रेक कर सकता है। यहाँ पर देखिए कि एडीएक्स जो है अब क्या है कि धीरे धीरे उसका कर्व ऊपर की साइड में बढ़ना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर डेली आरएसआई हम देखें 65 प्लस है, एडीएक्स ऑलमोस्ट 30 के आसपास है। तो ये रेंज को ब्रेक करने का ये ट्राई कर सकता है और वापस यहाँ से जो है अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। तो ये एक स्टॉक है जिसमें शॉर्ट टू मीडियम टर्म में एक मोमेंटम हो सकता है, तो उसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। फिर जो चौथा स्टॉक है that is Monte Carlo. Monte Carlo fashion का स्ट्रक्चर हम देखें, sorry this is wrong stock, Monte Carlo fashion का स्ट्रक्चर हम देखें तो आप देखिए कि यहाँ पर ये जो ब्रेकआउट दिया है वो ट्रायंगल से ब्रेकआउट दिया हो ऐसा लग रहा है। This is a triangle breakout, ये सेलो करेक्शन ऐसा हम बोल सकते हैं। और यहाँ से सेलो करेक्शन से बाहर निकल के बहुत ही अच्छा क्लोजिंग दिया है, वॉल्यूम के साथ बढ़ा है, आर एस आई 70 के आसपास है, A D X thirty five plus है, दैट मीन्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है। और उसको हम थोड़ा यहाँ पर देखें वीकली करके भी, तो वीकली में आप देखोगे यहाँ पर rounding bottom sort of pattern है और यहाँ पर जो हाई था 664, जो life time high I think, तो उसके आसपास ही क्लोजिंग दिया है। So this is a very strong signal. तो यहाँ पर ये जो स्टॉक है इसमें गोइंग फॉरवर्ड अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू रहे ऐसी प्रोबेबिलिटी पूरी लग रही है, तो इसको भी आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। फिर जो मेरी लास्ट पिक है that is Talbros auto.
तालब्रोज ऑटो का स्ट्रक्चर मैंने ऑलरेडी आपके साथ बीच में डिस्कस किया हुआ था। यहाँ पर ये squeeze का स्ट्रक्चर था एक्चुअली। यहाँ पर देखिए कि हाई कॉम्प्रेशन squeeze थी, यूट्यूब वीडियो में हमने डिस्कस किया था। और ये जो है 20 EMA को कंटिन्यूसली यहाँ पर होल्ड कर रहा था एंड दैट अट्रैक्टेड मी। मैंने 20 EMA के आसपास ही कुछ पोजीशंस बनाई थी ऑलरेडी और आज मैंने प्रॉफिट बुक किया है बिकॉज 17-18% का प्रॉफिट था मुझे यहाँ पर, तो वो मैंने बुक कर लिया। But still this structure is looking very good. कुछ फंडामेंटल डेवलपमेंट्स भी है, कुछ जो बड़े नाम है, बड़े इन्वेस्टर्स है, उन्होंने भी अपना स्टेक यहाँ पर रेज किया, ऐसी कुछ न्यूज़ है। तो गोइंग फॉरवर्ड यहाँ पर ये स्टॉक में मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। और आप देखिए कि ये, आप देखोगे यहाँ पर ये मोमेंटम करने के बाद ये काफ़ी लंबे टाइम के बाद ये जो रेंज है उसको ब्रेक किया है। और यहाँ पर आप देखिए कि वॉल्यूम का भी काफ़ी एक्सपांसन हमें देखने को मिल रहा है। तो चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ पर ये जो अपसाइड का मोमेंटम है वो कंटिन्यू रह सकता है। अब हम यहाँ पर जो पहले बात की थी कि एग्जीक्यूशन का प्रॉब्लम है या तो आपको कंसिस्टेंटली आपका जो स्मॉल अकाउंट है उसको ग्रो करना है, तो उसके लिए बेस्ट सॉल्यूशन क्या हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए कि हमारा खुद का एंजल ब्रोकिंग का सब ब्रोकरशिप है, राइट। तो अगर आपको एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम आ रहा है, आप मार्केट में थोड़ा टाइम नहीं दे पा रहे हो, तो आप हमारे साथ अकाउंट ओपन कर सकते हो। जो भी सेटअप हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं, दो ही सेटअप पे हम काम करेंगे, आइदर मोमेंटम और दूसरा जो होगा दैट वाज squeeze. तो ये सेटअप में जो भी अच्छे स्टॉक्स है उसको हम सिलेक्ट करके वो स्टॉक नेक्स्ट डे आपके एग्जीक्यू-, आपके अकाउंट के अंदर एग्जीक्यूट करेंगे, अगर वो ट्रिगर हुआ तो। सो मिनिमम अकाउंट साइज जो है वो हम लेते हैं 2 लाख, और अगर आपका अकाउंट 10 लाख के ऊपर का है या तो 10 लाख का है तो उसमें हम ऑप्शंस के भी trading स्ट्रेटेजीज करते हैं बेस्ड ऑन squeeze. और वो कोई नेकेड ऑप्शन राइटिंग नहीं होता है, वो होता है पुट क्रेडिट स्प्रेड होता है या तो फिर डेबिट स्प्रेड होता है जिसमें हम प्रीमियम देते हैं। तो call credit spread, put credit spread या तो बुल स्प्रेड, बेयर स्प्रेड, ये जो बेसिक स्ट्रेटेजीज है उसी को एग्जीक्यूट करते हैं। सो, अगर आपको अकाउंट ओपन कराना है हमारे यहाँ एंजल के अंदर तो आप व्रजेश का कांटेक्ट कर सकते हो। व्रजेश का नंबर है triple nine eight six nine six seven eight nine. उसके साथ कोऑर्डिनेट करके आप अकाउंट ओपन करवाओगे तो एग्जीक्यूशन या तो फिर आपका अकाउंट जो ग्रो नहीं हो रहा है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बिकॉज कंसिस्टेंटली अकाउंट को ग्रो करने के लिए आपको पोजीशन साइज़ का बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है। तो हम यहाँ पर आपकी जो अकाउंट साइज़ होगी उसके हिसाब से कैलकुलेट करके ऑन एन एवरेज कितनी पोजीशन आउटस्टैंडिंग रह सकती है, हमें पर ट्रेड कितना रिस्क लेना है, ये सब चीज़ें कैलकुलेट करके ही फिर उसमें पोजीशन साइज़ बनाएंगे। तो बहुत ही साइंटिफिक वे में हम काम करते हैं। सो ये एक ऑप्शन है, आपको कंसिडर करना है तो आप कंसिडर कर सकते हो। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है, it might help you in your trading. Thank you.